अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम Critical Literacy के अंदर देखेंगे कि अगर हम Critical Literacy को इंस्ट्रक्शन में ले आएँ तो किस तरीके से पढ़ाया जा सकता है, कौन सी अच्छी एग्जांपल हमारे पास मौजूद है। एक एग्जांपल तो हम इसको गो थ्रू कर रहे हैं। एग्जांपल थी एक कहानी की जिस जो लिखी है गनिंग ने और कहानी का नाम है a shelter in our car. इसे अभी हमने डिस्कस किया है और आ, इस पूरी लेसन प्लानिंग की आ, जो मेन फीचर्स हैं आ, वो ऑनलाइन एक बहुत ही अच्छी रिसोर्स है टीचर्स के लिए जिसका नाम है टीचर्स गाइड, वहाँ से ली गई है और इस कहानी को भी वहीं से लिया गया है और उसके अलावा जिसके अंदर फीचर्स बताए गए हैं, लेसन प्लान के पूरे स्टेप्स हैं, आ, वो भी हम इसमें वन बाय वन देखेंगे कि उन्होंने कैसे गाइड किया है। सो, अगर हम यही कहानी अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं तो पढ़ाने से पहले हमें क्या करना है, पढ़ाने के दौरान हमें क्या करना है और उसके बाद कैसे इंपॉर्टेंट इंटीग्रिंग क्वेश्चंस पूछने हैं जिसके थ्रू बच्चों में Critical Literacy स्किल्स डेवलप हो सकें। अब ये याद रखें कि Critical Literacy स्किल्स हमारी मेंटल स्किल्स हैं, आ, हमारी साइकोलॉजिकल स्किल्स हैं, हमारी कॉग्निटिव स्किल्स हैं, सवाल करने की स्किल्स, क्रिटिकली चीज़ों को देखने की, एग्जामिन करने की स्किल्स, उन चीज़ों को आइडेंटिफाई करने की स्किल्स जो कि डायरेक्टली मौजूद नहीं है पर अंडरलाइन कहीं ना कहीं मौजूद हैं। तो बिफोर रीडिंग हमारे पास क्या है, टीचर जो हैं वो एक अकॉर्डिंग टू द स्टोरी वो इंफॉर्मेशनल क्वेश्चन पूछ सकते हैं, नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन पूछ सकते हैं बच्चों से उस टॉपिक के बारे में और ऐसे सवालात पूछ सकते हैं कि जिस थीम के ऊपर ये कहानी बनाई गई है बच्चों को उन थीम के बारे में ऑलरेडी क्या पता है उस बारे में पता चल जाए। मिसाल के तौर पे टीचर ये सवाल कर सकते हैं कि आप जानते हैं कि शेल्टर किसे कहते हैं और शेल्टर क्या होता है, लोग आखिर शेल्टर में क्यों जाते हैं या उन्हें अपना घर छोड़ के शेल्टर तक क्यों जाना पड़ता है। होमलेस का मतलब क्या है आपके लिए? अगर कोई शख्स या फैमिली आ, उसका घर छुट जाए और वो बेघर हो जाए तो इसके क्या मायने हैं, इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं? आप आप इस किस्म के सवालात पूछ सकते हैं कि अगर किसी फैमिली में जो फैमिली के अर्निंग जो गार्डियंस हैं अगर उनकी नौकरी छूट जाए या उन्हें ऐसी नौकरी मिले आ, जिसमें उन्हें इतने पैसे ही ना मिलें कि वो घर का किराया दे सकें आ, या वो कोई पनाह ले सकें, तो फिर उन घर वालों की क्या सोच होती है, क्या फीलिंग होती है, वो किस किस्म की मुश्किलात से गुजरते हैं और अगर उन घर में बच्चे भी मौजूद हों तो बच्चे किन मुश्किलात से गुजर सकते हैं। हम इस किस्म के सवालात कर सकते हैं कि ऐसे मौके पे जब लोगों को अपने घरों से निकलना पड़ जाता है, अपने घर छोड़ने पड़ जाते हैं आप किसी भी वजह की बिना पे, तो उनके फ्रेंड्स और उनकी फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो उनकी किस तरीके से मदद कर सकते हैं। हमारी अपनी family as a family member या हमारे एज अ नेबर क्या हमारी ज़िम्मेदारियां हैं इन लोगों के बारे में जब ये हमारे आसपास आके बस जाते हैं या आबाद हो जाते हैं।
आ, किस किस्म की हम इन्हें मदद कर सकते हैं, किस किस्म तरीके से हम सपोर्ट कर सकते हैं और हमारी सपोर्ट इनकी ज़िंदगी में क्या डिफरेंस ला सकती है। क्या आप कोई ऐसा इवेंट रिकॉल कर सकते हैं जिसमें आपकी फैमिली को या आपको किसी ने मदद की हो और आपकी की गई मदद से आपकी ज़िंदगी में बहुत अहम तब्दीली और बहुत अहम सपोर्ट मिली हो आपको, आपकी फैमिली को? आ, हम इसमें इस किस्म के सवालात करते हैं कि इम्पॉर्टेंट फीलिंग क्या है जो आप अपने घर के साथ एसोसिएट करते हैं। जब आपके तसव्वुर में घर आता है तो आपको क्या लगता है कि घर होने से और घर ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है, कौन से जज्बात और एहसास हैं जो घर से जुड़ जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप टीचर क्या कर सकते हैं, पैराटेक्सिंग का कर सकते हैं जो हम ऑलरेडी गो थ्रू हो चुके हैं, जिसके अंदर आ, बच्चों को किताब दिखाई जा सकती है किताब पढ़ाने से पहले और उसकी मुख्तलिफ फ़ीचर्स को डिस्कस कर सकते हैं टीचर। मिसाल के तौर पे उसकी कवर को डिस्कस कर सकते हैं जो फ्रंट पे है, बैक पे है, उस पर तस्वीरें बनी हुई हैं, उस पर कलर स्कीम है, तस्वीरों में कितने कैरेक्टर हैं, क्या वो कैरेक्टर खुश हैं, क्या वो दुखी हैं, क्या वो खौफजदा हैं, क्या वो घबराए हुए हैं, क्या वो कॉन्फिडेंट हैं। इस किस्म के सवालात किए जा सकते हैं। हम ये पूछ सकते हैं और पढ़ सकते हैं जो कि हमें फ्रंट पेज पे मिल जाते हैं कि ऑथर और इलस्ट्रेटर दोनों के प्रोफेशन क्या हैं, उन्होंने ये कहानी क्यों लिखी, वो क्यों इंस्पायर हुए, वो एक्चुअली करते क्या हैं और उनका मकसद क्या है इस कहानी को लिखने का, टाइटल पेज का नाम क्या है, कितना बड़ा है और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, किस तरीके से नाम को और तस्वीरों को अरेंज किया गया है, किसको ये कहानी डेडिकेट की गई है, इसके इलस्ट्रेटर का नाम क्या है और एंड में जो ऑथर नोट लिखता है आ, वो नोट क्या है, पहले हम उसको पढ़ेंगे फिर कहानी को आगे लेके जाएंगे। कहानी पढ़ने के बाद किस किस्म के सवालात किए जा सकते हैं। कुछ सवालात तो लिटरल कॉम्प्रिहेंशन के सवालात हैं कि बच्चों को कहानी समझ आई कि नहीं आई। मिसाल के तौर पे how does Ziti feel, जब उसने ये सुना कि सायरन बज रहे हैं और पुलिस आ रही है तो उसने कैसा फील किया, um, उसने अपनी अम्मी को क्या मशवरा दिया कि हम गाड़ी कहाँ पार्क करें जहाँ पुलिस उन्हें नहीं कैच कर पाएगी, कैसे उसकी रूटीन आम बच्चों की रूटीन से डिफरेंट होगी स्कूल जाने के लिए, जबकि आम बच्चे घर से स्कूल जाते हैं और उसका घर ही उसकी गाड़ी है। आ, उसके बाद और किस के क्या सवालात हो सकते हैं। आ, ये सवालात हो सकते हैं कि वो अपनी अम्मी से कैसे बात करती होगी अपनी फीलिंग्स के बारे में, इसके कुछ डायलॉग्स होंगे जो कहानी में मौजूद होंगे। ज़ीटी जो थी वो पार्क में जाके क्या करती होगी और पार्क उसके लिए क्या मायने रखता होगा, और जब उसने आ, उसकी अम्मी ने उसको एक स्पेशल ख़बर सुनाई तो उसकी क्या फीलिंग थी, ये लिटरल मीनिंग है। कुछ सवालात हाई ऑर्डर थिंकिंग प्रोसेस के सवालात हैं जिसको हम क्रिटिकल थिंकिंग के ही सवालात कहते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम ये पूछें बच्चों से कि ज़ीटी की जो मेमोरीज़ हैं उसके अंदर उसका जो मुल्क था और ये मुल्क है, इन दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, कैसे उसकी यादें उसके लिए अच्छी हैं, कैसे उसकी यादें उसके लिए तकलीफ़ हैं। इस किस्म के सवालात किए जाते हैं कि उसकी अम्मी ने कहा कि जब हम हमारे पास इतने पैसे आ जाएंगे कि हम अच्छी तरह खाना खा सकें तो हम अपने उन दोस्तों को भी खाना शेयर करेंगे जो खाना नहीं खा सकते। उन्होंने ऐसा क्यों सोचा और बाकी लोग ऐसा क्यों नहीं सोच पाते।
जीटी के लिए सोना कैसा होगा? क्या गाड़ी में सोना और घर समझ के उसको, और इस एक बेडरूम में सोना जो प्रॉपर घर हो, क्या उसमें कोई फ़र्क हो सकता है? क्या घर की फीलिंग्स में फ़र्क हो सकता है? सो, अगला बहुत अहम सवाल हो सकता है कि ऑथर आपको ये सब क्यों समझाना चाहता है, क्यों पढ़ाना चाहता है? ये वो तमाम चीज़ें हैं और उसके साथ एक इंटरेस्टिंग एक्टिविटी भी प्रपोज की गई है। एक्टिविटी का नाम है हार्ट मैप, कि उसके दिल का मैप बनाया जाए। उस मैप के अंदर क्या है, एक रिसोर्स दी गई है, आप उस मैप को वहाँ से जाके देख भी सकते हैं कि उसके अंदर हमने ये शेयर करना है कि किस तरीके से जीटी जो है वो लोगों के बारे में सोचती है, उन जगहों के बारे में जो उसकी मेमोरीज़ में है, उसकी फीलिंग्स क्या हैं, आ, अपने मुल्क के बारे में जिसको वो छोड़ के आई है और नए मुल्क जिसके अंदर वो आबाद हो रही है और मसले मसाइल को फेस कर रही है, तो उसके दिल में ये तमाम फीलिंग्स कैसे चल रही हैं, मेमोरीज़ कैसे चल रही हैं, वो हम इसका मैप बना सकते हैं। तो क्रिटिकली स्टूडेंट्स को यहाँ तक लाने के लिए एक डिफरेंट इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत है जो मुकम्मल इंटरेक्टिव है और बहुत सेंसिटिविटी मांगती है on the part of the teacher, ताकि ये सेंसिटिविटी स्टूडेंट्स के अंदर भी डेवलप की जा सके।